जैसा कि आज कल बच्चों को पढ़ाया जाता है कि भारत की खोज वास्कोडिगामाने की थी यह बहुत ही हास्यपद लगता है बलकि वास्कोडिगामाने तो केवल यूरोप से भारत तक का समुदरी रास्ता खोजा था. बाद लगभग 700 वर्ष पूर्व की है जब भारत वर्ष एक शक्तिशाली देश हुआ करता था. भारत वर्ष उस समय व्यापार क्रिशी धन संपदा प्राकृतिक सौंदर्य में ही नहीं बलकि समस्त चीजों के लिए प्रसिध था उस समय अरब देश भारत से मसाले आदी सस्ते दामों में खरीद कर यूरोपिये देशों को महेंगे मूल्य में बेचते थे. यूरोपिये देशों को भी लगता था कि अरब देश कहीं ना कहीं हमसे कुछ चुपाते हैं. आथ यूरोपिये देश अब उस देश का पता लगाने निकलते हैं, जहां यह सस्ते और अच्छे सामान पैदा होते हैं, तत पश्चाप तीन यूरोपिये नाविक समुदरी मार्क के द्वारा मूल्यवान वस्तु के देश की खोज के लिए निकल पड़ते हैं. इनमें एक इटली के कोलंबस थे, जो अटलांटिक महासागर में भ्रमित हो गए और उन्होंने अमेरिका के रास्ते की खोज की. कोलंबस ने अमेरिका को ही भारत समझा इसलिए वहां के मूल निवासियों को रेड इंडियन कहा जाने लगा था. कोलंबस के पांच साल बाद पुर्तगाल निवासी वासकोडिगामा ने नौ महीने समुद्र में यात्रा के पश्चात भारत के कालिकटके के तट पर 20 मई 1948 में प्रवेश किया. वासकोडिगामा ने वहां के क्शेत्रिय राजा जमेरियन से मुलाकात की और मसालों के व्यापार के लिए समझाता किया बस अब क्या था यहां से ही खबर फैल गई कि भारत की खोज हो गई. जबकि यही वह समय था जहां से यूरोपीय शास्कों व्यापारियों लुटेरों के लिए भारत में लूट का दर्वारत में तीन महीने भारत में रहने के बाद वह 1502 में फिर से भारत आया और हरी मिर्च देकर लाल मिर्च वह मसालों का व्यापार करके भारत से लोटा. इसके बाद विदेशियों के आना गोवा और केरल में धर्म परिवर्तन लूट पार्ट से शुरू होकर फ्रांसीसियों पुर्टगालियों अर्बों मुगलों अंग्रेजों आदी पर समाप्त हुआ.